हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांजल, सभी का स्वागत करता हूं Cryptovel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो हम सभी लोग बात कर रहे थे TDS के बारे में, जिसके ऊपर कहीं ना कहीं कॉइन डीसीएस ने हम लोगों को थोड़ी क्लियरिटी दी थी कि कैसे TDS लगेगा, कैसे ट्रांजैक्शंस होंगे, किन किन चीज़ों पे TDS लगने वाला है, किन चीज़ों पे नहीं लगने वाला है, जिसके ऊपर एक डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया था एक दिन पहले। तो अगर आपने नहीं देखा तो डेफिनेटली जाके देखिएगा। और अब यहाँ पे जो क्लियरिटी है वो हमें देखने को मिल गई है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से कि पी टू पी के ऊपर भी जो ट्रांजेक्शन यानी कि जो TDS है वो कैसे यहाँ पे लगने वाला है, कौन उसको यहाँ पे भरेगा, कैसे ट्रांजेक्शन्स होंगे और साथ ही साथ यहाँ पे कौन से सेक्शंस के अंदर क्या-क्या चीज़ें आने वाली हैं और आपके लिए इसमें बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। तो बेसिकली ये छः पेज का डॉक्यूमेंट है एंड पढ़ने में हो सकता है थोड़ी सी जो लैंग्वेज है वो अकाउंटिंग्स वाली है तो आपको थोड़ा दिक्कत हो। तो जो मेन मेन पॉइंट्स है उसके ऊपर हम बात करते हैं। और इसमें ₹50,000 रुपीज़ का जो है डिडक्शन या आप कह सकते हो कि फ्री पैसा भी है, उसके बारे में भी जरा बात करते हैं, देखते हैं कि इस पूरे आर्टिकल के अंदर क्या दिया है। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है क्योंकि एक एक चीज़ को हमें थोड़ा सा डिटेल में पढ़ना होगा ताकि आपको सारी चीज़ें यहाँ पे डिटेल में क्लियरली समझ आ सकें। और अगर आपको फिर भी कुछ डाउट होता है तो डेफिनेटली आप ये वाला आर्टिकल भी एक बार रेफर कर सकते हो, तो इसमें भी आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। एंड यस, ये जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पूरा की पूरा प्रपोजल है इसका पीडीएफ मैंने टेलीग्राम और ट्विटर के ऊपर डाल दिया है। तो अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं करा तो जाके ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि पीडीएफ फाइल यहाँ पे नीचे नहीं दे सकता मैं यूट्यूब के, तो मैंने आपको वहाँ पे दी, वहाँ जाके आप डाउनलोड कर लो या फिर आप देख लो, तो आपको सेम डेटा वहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जिससे कि आप भी इसको वहाँ पर पढ़ सकते हैं। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आपने नहीं करा है। सबसे पहले बात करते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें बताई। तो government of India, ministry of finance, department of revenue, central board of direct taxes, total चार डिविजन्स इसको कह सकते हैं बनाया है। डेट आप ऑलरेडी देख सकते हो बाईस जून की है और आज थोड़ा सा I think चौबीस तारीख हो गई है, तो यहाँ पर आपको ये सेक्शंस देखने को मिल जाते हैं। अब इसमें बेसिकली गाइडलाइंस दी हैं जिसके अंदर दो सेक्शंस इंपॉर्टेंट है। बेसिकली सेक्शन एक ही है जो कि है वन नाइन्टी फोर एस और इसके अंदर एक सब सेक्शन आता है जो कि है सब सेक्शन सिक्स, जो कि इसी के अंतर्गत यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। ये दोनों सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है जिससे कि आपको पता पड़ेगा कि क्या चीज़ें यहाँ पे चल रही हैं। तो फिलहाल में जो वी डी ए यानी कि जो वर्चुअल डिजिटल असेट के ऊपर जो भी टैक्सेशन यानी कि वन परसेंट TDS का जो भाव लगाया जा रहा है वो बेसिकली एप्लीकेबल होगा एक जुलाई दो हज़ार बाईस से। एंड जो थर्टी परसेंट टैक्स जो फ्लैट लगेगा आपके प्रॉफिट के ऊपर वो एक अप्रैल दो हज़ार बाईस से ऑलरेडी लागू हो चुका है। तो यहाँ पे अगर बात करें तो वन नाइन फोर एस का जो सेक्शन है वो इसके लिए बेसिकली कंसिडर किया जाता है। और इसके अंदर ये कहना है कि अगर आप इंडिया के अंदर रह के किसी भी रेसिडेंट के साथ आप बाइंग सेलिंग का काम यहाँ पे करते हैं, यानी कि आप किसी भी रेसिडेंट को कोई भी पैसा यहाँ पे देते हैं और उसके बदले में वर्चुअल डिजिटल असेट यहाँ पे ट्रांसफर होती है आपके पास, तो आपकी यहाँ पे जिम्मेदारी बनती है कि यहाँ पर आप वन परसेंट का जो ट्रांजेक्शन है यानी कि जो TDS है, तो आप कह सकते हैं टैक्स डिडक्शन सोर्स, वो यहाँ पर आप जमा करवाने वाले हैं। और चाहे तो आप इसको पेमेंट के टाइम पे जमा करा सकते हैं या फिर क्रेडिट करने के टाइम पे भी यहाँ पर आप दे सकते हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ तो हमें क्लियर समझ आ जाती है कि आप कोई भी ट्रांजैक्शन यहाँ पे करते हैं इंडिया के अंदर रह के इंडियन रेसिडेंट के साथ, तो यहाँ पर बेसिकली आपको वीडीए के ऊपर वन परसेंट का TDS करना है। TDS बेसिकली जनरली बायर ही डिपॉजिट करता है और वो डिपॉजिट करने के बाद उसको आपको एक TDS का सर्टिफिकेट देना होगा, जिससे कि वो गवर्नमेंट को दिखा सके और कह सके कि हाँ मैं ऑलरेडी TDS यहाँ पे पे कर चुका हूँ। अब इसमें बहुत सारी कंडीशंस होती हैं, तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि किन केसेस के अंदर आपको TDS पे ऑफ नहीं करना है। तो सबसे पहले अगर आप एक स्पेसिफाइड पर्सन है जिसकी डिटेल में बताऊंगा, तो आप 50,000 के अंदर अगर आपका पूरे फाइनेंशियल ईयर में ट्रांजैक्शन होता है तो आपको यहाँ पे कोई भी चीज़ पे नहीं करना है। और अगर आप कोई भी पर्सन है other than the specified person, तो अगर आपने 10,000 की कंसिडरेशन वैल्यू यहाँ पे ली है पूरे फाइनेंशियल ईयर के अंदर, फाइनेंशियल ईयर जो आपका अप्रैल से लेकर मार्च तक यहाँ पे चलता है, तो बेसिकली उसके अंदर आपको कोई भी टैक्स यानी कि वन परसेंट का जो TDS है, नॉट टैक्स, वन परसेंट का TDS वो पे यहाँ पे नहीं करना है। अब स्पेसिफाइड पर्सन की अगर बात करिए तो यहाँ पे दो कैटेगरीज दी गई हैं। सबसे पहले वो इंडिविजुअल या फिर एचयूएफ यानी कि हिंदू अनडिवाइड फैमिली, जो कि कोई भी यहाँ पे तरीके से प्रॉफिट एंड गेन बिजनेस और कह सकते हैं प्रोफेशन के अंदर नहीं आते। ये बेसिकली इनकम टैक्स में कैटेगरी होती है जिसे कहते हैं पीजीबीपी। अगर आप इसके अंदर नहीं आते हो तो आप इसके अंदर एलिजिबल हो, किसमें, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ वाले में। और अगर आप इसके अंदर आते भी हो एज अ एचयूएफ या फिर एज अ इंडिविजुअल, लेकिन आपका जो बिजनेस है वो एक करोड़ से ऊपर यहाँ पे नहीं कमाता है, और अगर आप एक प्रोफेशन आते हो लाइक डॉक्टर, चार्टेड अकाउंटेंट कोई भी आते हो, तो अगर आप पचास लाख रुपए से ज़्यादा इसमें एक्सीड नहीं करते हो तो ही आपको यहाँ पे पचास हज़ार वाला जो डिस्काउंट कैटेगरी है उसके अंदर आप फॉल यहाँ पे कर सकते हो। तो ये सिंपल सी क्लियरिटी बात है कि अगर आपको पचास हज़ार का ये जो TDS का डिस्काउंट चाहिए तो ये बेसिकली उसी केस में मिल सकता है जब आप एक स्पेसिफाइड पर्सन हो, और स्पेसिफाइड पर्सन के दो क्राइटेरियाज हैं जो कि हम लोगों ने यहाँ पे एक एक्चुअल में देख चुके हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं सब सेक्शन six one nine four S के बारे में। तो ये बेसिकली सेक्शन बस इतना सा कहता है कि अगर आपने कोई भी ट्रेडिंग करी है ऐसा एक्सचेंज के ऊपर, तो यहाँ पे जो भी गाइडलाइंस अब एप्लीकेबल होंगी वो बेसिकली एक्सचेंज पे होंगी कि जो भी TDS उसको पे ऑफ करना है वो एक्सचेंज आपके बिहाफ में वहाँ पे करेगा, किसी भी पार्टी को वहाँ पर करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे सिंपल लिखा है कि जो गाइडलाइंस है वो तभी एप्लीकेबल होंगी जब कोई भी ट्रांसफर वीडीए का होगा एक्सचेंज के ऊपर, तो ऐसे केस के अंदर एक्सचेंज ही बेसिकली यहाँ पे पैसा डिपॉजिट करने वाला है। तो जो यहाँ पर सेक्शन है हम कह सकते हैं वन नाइन फोर एस, वो ये कहता है कि अगर कोई इंडिविजुअल या फिर कोई भी एक पर्सन से पर्सन या फिर ब्रोकर टू पर्सन या पर्सन टू ब्रोकर कोई भी ट्रांजेक्शन करता है तो वन परसेंट TDS यहाँ पे बायर या ब्रोकर को यहाँ पे काटना होगा। लेकिन जो इसका सब सेक्शन है वो ये कहता है कि अगर आपके एक्सचेंज के ऊपर आप ट्रेडिंग कर रहे हो और तो यहाँ पे एक्सचेंज की जिम्मेदारी है कि वो आपका वन परसेंट TDS काटेगा, जिसकी क्लियरिटी आप जानते हो कि कॉइन डीसीएस ने यहाँ पे हम लोगों को बता दी थी कि जब आप आईएनआर से कोई भी चीज़ बाय करोगे तो तो TDS नहीं लगेगा, लेकिन जब आप उसको सेल करोगे तो वहाँ पे आपका वन परसेंट TDS कटेगा। वैसे ही जब आप crypto टू crypto ट्रांजेक्शन करते हो तो दोनों ही crypto करेंसीज में आपका वन वन परसेंट का ट्रांजेक्शन यहाँ पे कटेगा और ये सारी चीज़ें डिपॉजिट यहाँ पे होने वाली हैं। और इसमें बेसिकली गवर्नमेंट ने दो कैटेगरीज डिफाइन करी हैं, एक प्राइमरी crypto, एक सेकेंडरी crypto. प्राइमरी crypto की अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं मोटे मोटे लेवल के ऊपर, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी आई थिंक हम यहाँ पर है तो bitcoin मिल जाएगा, इथेरियम है, यूएसडीटी और यूएसडीसी, ये आपकी प्राइमरी crypto है, यानी कि कोई भी cryptocurrency जो इसके अलावा आती है लाइक डॉगी कॉइन, सोलाना वोलाना जो भी आती हैं वो सब इसके अंदर कन्वर्ट यहाँ पे होंगी। मैं आपको वो थोड़ा डिटेल में समझा देता हूँ कि किस तरीके से पूरा वर्क करने वाला है, तो आपको और ज़्यादा बेटर तरीके से यहाँ पे आइडिया लग जाएगा। तो अभी तक आप इतना तो समझ गए होंगे कि हमारे पास जो सेक्शन है उसका एक सब सेक्शन है, सब सेक्शन में एक्सचेंज आपका TDS काटेगा और जो नॉर्मल सेक्शन है 194 उसमें आपको TDS काटना है अगर आप डायरेक्टली ट्रेड यहाँ पे कर रहे हैं। अब गाइडलाइंस के अंदर बेसिकली छह क्वेश्चन हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि यहाँ पे जो वीडीए है यानी वर्चुअल डिजिटल असेट्स है उसका जो टैक्स डिडक्शन है वो कौन करेगा अगर आप एक्सचेंज के ऊपर हैं या फिर आप परचेस कर रहे हैं डायरेक्टली आप ब्रोकर के थ्रू। तो यहाँ पे फिर से वो सारी बात निकल के आती है। पहले सेक्शन में दिया है कि अगर आप कोई भी ट्रांजैक्शन पीयर टू पीयर कर रहे हैं या फिर डायरेक्टली कर रहे हैं तो बायर यहाँ पे उस चीज़ को काटेगा TDS को और आपको एक सर्टिफिकेट दे देगा और ये सर्टिफिकेट आई थिंक पंद्रह दिन में रिलीज हो जाएगा और आपका जो पेमेंट है वो सरकार को उसको तीस दिन में डिपॉजिट यहाँ पे करना होगा। लेकिन अगर आप यहाँ पे सब सेक्शन के अंदर आते हो तो और एक्सचेंज के ऊपर ट्रेडिंग करते हो तो यहाँ पर एक्सचेंज की जिम्मेदारी है कि वो आपका वन परसेंट TDS काटे और सरकार को आपके पैन कार्ड के ऊपर जमा यहाँ पे कराए। अब इसमें भी दो केस होंगे कि अगर आपका कोई ब्रोकर है या फिर कुछ भी है तो इस पूरे पैराग्राफ के आपको वही चीज़ें मिल जाएंगी कि अगर आप डायरेक्टली कर रहे हो तो बायर्स डिपॉजिट करेगा, एक्सचेंज पे कर रहे हो तो एक्सचेंज करेगा। लेकिन अगर एक्सचेंज ने किसी ब्रोकर को यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट दे रखा है और आप ब्रोकर के ऊपर ट्रेडिंग कर रहे हो तो यहाँ पे आपका ब्रोकर की जिम्मेदारी बन जाती है कि वो यहाँ पे बेसिकली देने वाला है। सेकंड केस में भी वही है कि वीडियो के जो ट्रांजैक्शन ओनरशिप है वो किसके पास होने वाली है, तो यहाँ पर भी घूम फिर के हमें वही चीज़ मिलती है। लेकिन इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आपका ब्रोकर या फिर किसी अदर पर्सन के साथ आप किसी एक्सचेंज लाइक ओटीसी के ऊपर अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो यहाँ पर आपका जो एक्सचेंज है वो आपको एक फाइनल क्वार्टर सेमी कह सकते हैं कि जो स्टेटमेंट है वो यहाँ पे देने वाला है, जिसमें आप form number two six Q F के अंदर उस चीज़ को यहाँ पर बताओगे जो भी इस साल का इनकम टैक्स आप, आप भरोगे अगले साल इस वाले फाइनेंशियल ईयर के खत्म होने के बाद में। अब इसी के तौर पे यहाँ पे एक्सचेंज और ब्रोकर का मतलब एक ही निकलता है कि आप जो भी एप्लीकेशन आप प्लेटफॉर्म के ऊपर ट्रेड कर रहे हो वहाँ पर ये सारी चीज़ें होने वाली है। सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि जो भी कंसिडरेशन आप कर रहे हो वीडीए के ट्रांसफर का, तो ये जो सिचुएशन यहाँ पे बनेगी तो वीडीए किस तरीके से ट्रांसफर्स यहाँ पे होंगी। अब इसमें बहुत सारी चीज़ें की बात करिए, crypto टू crypto कैसे होगा, crypto टू आईएनआर कैसे होगा, ये सारा इसके अंदर इसमें बताया गया। तो इसको अगर आप नॉर्मल एक नॉर्मल उसमें कहना चाहें तो अगर आपने अपने बैंक से आईएनआर डिपॉजिट करा, crypto खरीदा, तो वहाँ पे कोई भी TDS नहीं है। लेकिन जब आप वो crypto को आने वाले दो महीने, तीन महीने या एक दिन बाद भी अगर बेचते हो तो वहाँ पे आपका वन परसेंट TDS कटेगा ऑन सेल्स के ऊपर। लेकिन अगर वहीं पर बात करते हैं आप crypto टू crypto के बारे में, तो मान लो कि आप एक cryptocurrency खरीद रहे हो, जैसे कि अभी इन्होंने एग्जाम्पल यहाँ पे डैश और एक और कॉइन का दिया है, तो उन दोनों ही कॉइन्स के ऊपर आपका वन वन परसेंट यहाँ पे कट जाएगा और उसके बाद वो पैसा एक्सचेंज बेसिकली डिपॉजिट कर देगा, क्योंकि आप एक्सचेंज पे ही ट्रेड कर रहे होंगे और वहां पे चीजें मिल जाएगी। और यहाँ पे आपको मिलेगा एक चालान की डिटेल, यानी कि जब भी आप यहाँ पे फॉर्म नंबर ट्वेंटी सिक्स क्यू को बेसिकली यहाँ पे भरोगे तो आपको स्पेसिफाई करना होगा उस पर्सन के बारे में और यहाँ पर उसके चालान नंबर की डिटेल्स को भी आपको यहाँ पर डालना होगा अगर आप डायरेक्टली उसके साथ कोई भी डील यहाँ पे कर रहे हो। इवन that अगर आप एक्सचेंज पे करते हो तो, तो फिर कोई प्रॉब्लम ही नहीं, कोई बीच में थर्ड पार्टी यहाँ पे आएगी नहीं, डायरेक्टली आपका सारा काम हो जाएगा। और ये एक अल्टरनेटिव मैकेनिज्म बेसिकली गवर्नमेंट ने बनाया है जिससे कि अगर आप पीयर टू पीयर ट्रांजेक्शन करते हो तो भी आप वन परसेंट TDS को यहाँ पे भर पाओगे और अगर आप एक्सचेंज के ऊपर हो तो भी आपको ट्रांजेक्शन के TDS यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो जैसे उन्होंने मोनेरो और देसो कॉइन को यहाँ पे पकड़ा तो एक परसेंट कटेगा मोनेरो का, एक परसेंट कटेगा देसो कॉइन का, दोनों कॉइन का यहाँ पे कट जाएगा और वीडीए टू वीडीए के अंदर वन परसेंट का टैक्स डिडक्शन होके वहाँ पे चीज़ें चली जाएंगी। एंड जैसे मैंने बताया कि ये जितनी भी करेंसीज अभी यहाँ पे चल रही हैं जो अलावा है bitcoin के, यहाँ पे दिया जैसे bitcoin, इथेरियम, यूएस, यूएससीसी, तो इन सभी करेंसीज के अलावा जितनी भी करेंसीज हैं उनको bitcoin में या फिर इन चारों करेंसी में से किसी में भी एक्सचेंज को कन्वर्ट करके रखना है और रात के बारह बजे यहाँ पर उसको आईएनआर में कन्वर्ट करके गवर्नमेंट को सबमिट यहाँ पे करा देना है। तो बेसिकली टाइम के बारे में भी यहाँ पे चीज़ों को क्लेरिफाई कर दिया गया है। और जो एक्यूमुलेशन है वही सारी चीज़ें फिर से यहाँ पे रिपीट करी गई हैं कि बार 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 वही जो लिक्विडिटी है, और इसको रात को बारह बजे इसलिए करा रहे हैं क्योंकि टोकन के प्राइसेस बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे सरकार को प्रॉपरली टैक्स मिल जाए और रेगुलर बेसिस पे जो कन्वर्जन हैं वो हमें देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। तो पी टू पी के ऊपर अब आपको बहुत ज़्यादा क्लियरिटी यहाँ पे मिल गई होगी। और आप लोगों के लिए अच्छी बात है कि आपको जो भी कस्टमर है उनको एक कॉन्टैक्ट नोट ईमेल के ऊपर आ जाएगा, तो वो अपना जो भी सेक्शन है उसके अंदर इस चीज़ को भर सकते हैं। अगर आप मैनुअली टैक्स भरते हो तो भी आप यहाँ पे कर सकते हो, अगर आपका सी ए टैक्स भरता है तो उसको आप ये फॉर्म दे सकते हो और वो डायरेक्टली जाकर इसको यहाँ पे क्लेम करेगा। TDS बेसिकली एडवांस टैक्स है, तो आप बाद में जब थर्टी परसेंट का टैक्स काउंट करोगे और उसको फिल करोगे तो ये टैक्स आप उसमें से माइनस यहाँ पे करवा सकते हैं। अब यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन आता है कि जो सेक्शन वन नाइन फोर क्यू है क्या वो अप्लीकेबल होगा? तो इनका सिंपल सा कहना है कि वन नाइन फोर एस यहाँ पे अप्लीकेबल होता है, तो वन नाइन फोर क्यू यहाँ पे नहीं होगा। चौथा क्वेश्चन है कि जो वीडीए आपके पास आएगा उस पर जो GST है क्या वो इंक्लूड होगा या फिर नहीं होगा? तो इसमें यहाँ पे इन्होंने बताया है कि जो भी आपका TDS बेसिकली यहाँ पे लगने वाला है या जो भी हम कह सकते हैं जितने भी टैक्सेस और सारी चीज़ें लगाएंगे उसमें एक्सक्लूड होगा GST चार्जेस, जो कि इसके अंदर इंक्लूडेड नहीं किए जाएंगे, एक्सक्लूडेड होंगे। और GST के ऊपर बेसिकली आज ही एक रिपोर्ट निकल के आई है जहाँ पे इंडियन पैनल बेसिकली यहाँ पे कंसिडर कर सकता है GST को लगाने का। अब इसकी जो भी डिटेल्स है वो हमें इस मंथ के एंड तक शायद पता पड़ जाएंगी, क्योंकि GST भी हमारा एक तारीख से इंप्लीमेंट हो जाएगा। GST में भी दो तरीके की GST है, एक नॉर्मल GST जो इंडिया के अंदर लग सकता है और एक जो GST है वो इंडिया के बाहर इंटरनेशनल एक्सचेंजेस पे लग सकता है, जो कि है रिवर्स GST. इसके ऊपर मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। एंड यहाँ पे पॉसिबिलिटी कि ये हाई टैक्स स्लैब के अंदर चाहे जो कि 28% तक होता है। तो अगर आप सोच रहे हो कि मैं इंटरनेशनल एक्सचेंज डेस्क पे या कहीं पे भी ट्रेड कर रहा हूँ बच जाऊंगा, तो यहाँ पर 28% तक का ये टैक्स वहाँ पर आ सकता है, जिसके बारे में इन्होंने यहाँ पे बताया है कि आपका जो TDS है वो बेसिकली GST को एक्सक्लूड करके ही यहाँ पे कटने वाला है। फिर यहाँ पे आता है कि अगर मेरे बीच में कोई पेमेंट प्रोवाइडर है, मान लो मैं पेपाल के थ्रू किसी को ये बेचता हूँ या फिर कुछ करता हूँ, तो क्या मेरा पेपाल TDS यहाँ पे काटने वाला है? तो सरकार का कहना है कि नहीं, यहाँ पे जो भी थर्ड पार्टी है वो यहाँ पे नहीं काटेगा, जो आपका बायर है वो ही यहाँ पे काटेगा। और थर्ड पार्टी जो भी होगा उसकी जिम्मेदारी होगी कि वो थर्ड पार्टी से पूछ लें इस बारे में कि क्या टैक्स थर्ड पार्टी यहाँ पे काट रही है, सॉरी जो बायर है या जो है वो यहाँ पे काट रहा है। क्योंकि अगर बायर ने वो टैक्स काट दिया तो फिर बीच वाला जो भी आपकी कंपनी है जिससे आप पेमेंट प्रोवाइड करा रहे हो वो यहाँ पे टैक्स नहीं काटेगी। लेकिन हाँ, अगर बायर नहीं काटता देन मे बी प्रॉबिलिटी कि वहाँ पर वो कंपनी काट सके। लेकिन यहाँ पर तो सिंपल सा दिया है कि जो टैक्स का डिडक्शन है वो वही पर्सन करेगा जो कि यहाँ पे आपका बायर बनने वाला है। एंड लास्ट क्वेश्चन इसका है कि जो one ninety four, one nine four S के अंदर जो सेक्शन है वो बेसिकली 1 जुलाई 2022 से इफेक्ट तो हो रहा है, लेकिन इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं और हमें ₹50,000 का जो डिस्काउंट है वो कैसे क्या मिलने वाला है। और इसके अंदर बेसिकली ये चीज़ क्लियर नहीं कि 50,000 को किस तरीके से या 10,000 को कैसे काउंट किया जाएगा। तो इन्होंने सिंपल से यहाँ पे बता दिया है कि आपकी जो अभी का फाइनेंशियल ईयर है जो 1 अप्रैल 2022 से स्टार्ट होकर 31 मार्च 2023 में एंड होगा, उसमें आपको ये पूरा कैलकुलेट करना होगा कि क्या चीज़ें यहाँ पे होने वाली है। तो यहाँ पे जो फाइनेंशियल ईयर है वो 22-23 है। इसका मतलब कि जो अभी पिछले 6 महीने गए हैं ये वाले, जहाँ पे कि TDS एप्लीकेबल नहीं था, उसको भी यहाँ पे कंसिडर करा जाएगा इस पॉइंट पे कि क्या आपने इस पूरे फाइनेंशियल ईयर में 50,000 रुपये या 10,000 रुपये का धंधा यहाँ पे किया है या फिर नहीं। तो अगर आपने करा है देन कोई बात नहीं, आपको वहाँ पे डिस्काउंट मिल जाएगा, कोई भी आपका TDS वहाँ पे नहीं कटेगा। तो इस तरीके से बेसिकली यहाँ पे करा जाएगा। और आप जो भी आप कमाते हो, यानी कि 1 जुलाई से या 1 जुलाई के बाद से जो भी आप यहाँ पे करोगे उस पर फिर 1% का TDS यहाँ पे कटने वाला है। तो यहाँ पे क्लियरली दिया है कि 194 है सेक्शन ये कह रहा है कि आपका जो भी सम है उसका जो भी कंसिडर ऑफ ट्रांसफर अमाउंट होगा वीडीए के अंदर, वो यहाँ पे क्रेडिट या पेड अगर होता है 1 जुलाई के बाद तो ही आपका यहाँ पर उस पर TDS कटेगा, उसके पहले वाले पे नहीं कटेगा। लेकिन काउंट पूरा होगा कि 50,000 आपका फाइनेंशियल ईयर में था या फिर नहीं था। और यहाँ पर आप देखोगे तो 194 एस का सेक्शन यही चीज़ वापस बताता है कि जो भी आप अमाउंट यहाँ पे वीडीए के अंदर लेके आए हो या कर रहे हो तो बेसिकली वो तभी क्रेडिट या फिर अगर आपका पेड होता है 1 जुलाई के बाद में तो उसके पहले जो भी था अमाउंट उसके ऊपर कोई भी टैक्स नहीं लगने वाला है। तो अगर आपने इससे पहले कोई भी ट्रांजेक्शन करा था तो उस पर 1% TDS नहीं लगेगा, 30% टैक्स तो लगेगा पर 1% TDS यहाँ पे नहीं लगने वाला है। तो ये पूरी की पूरी गाइडलाइंस है जो गवर्नमेंट आप लोगों के लिए इस पॉइंट पे यहाँ पे लेकर आई है। इसके अलावा अगर आपको और डिटेल में जाना है तो ये आर्टिकल की वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, आप जाके उसको चेक कर सकते हो। एंड GST भी बेसिकली आने वाला है तो इसके ऊपर भी बात करेंगे कि जब GST इंप्लीमेंट होगा तो किस तरीके से यहाँ पे होने वाला है। एंड लास्ट मैंने एक एफएक्यू की वीडियो बनाई थी ऑन अ टैक्स, इसको आप लोगों ने बहुत अच्छे देखा है, करा है और इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस भी आए थे। तो बेसिकली मेजोरिटी सबका यही क्वेश्चन था कि मैं पैसा डेक्स पे रख लूँ, इंटरनेशनल एक्सचेंज पे रख लूँ, नॉन केवाईसी पे रख लूँ। तो सिंपल सी बात यह है कि गवर्नमेंट इसी तरीके के फ्रेज बना रही है जहाँ पे आप ये चीज़ भी क्लियर देख सकते हो कि अगर आप कोई भी पी टू पी अमाउंट भी ट्रांसफर कर रहे हो पर्सन टू पर्सन तो उसका भी रिकॉर्ड आपको यहाँ पे देना होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डायरेक्ट बायर टू सेलर भी अगर आप इस चीज़ को करते हो लाइक पीयर टू पीयर और अदर, तो भी ये सेक्शंस के अंदर कवर यहाँ पे होने वाला है। तो आप चाहे इंटरनेशनली कर लो या कुछ भी कर लो, उस पर हो सकता है कि GST के थ्रू यहाँ पे कवर अप चीज़ें करने की कोशिश करें। तो अब ये जब GST की और क्लियरिटी आ जाती है तब हम बात करते हैं कि यहाँ पे ओवरऑल क्या होता है। बाकी संडे लाइव में आपके क्वेश्चन ले लूंगा तो वहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कि टैक्सेशन का क्या है और आपके जो भी क्वेश्चन हैं।
उनको भी वहाँ पे कवर किया जाएगा। I hope दोस्तों वीडियो आप सभी को यहाँ पे पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद तो प्लीज वीडियो को लाइक करेगा। अगर अभी तक अपने चैनल अपने फैमिली या फ्रेंड के साथ शेयर नहीं कराए तो डेफिनेटली जाएं शेयर करें ताकि वो लोग भी crypto मार्केट से अपडेटेड रह सकें। और अगर आप आए फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर तो तुरंत जाइए चैनल को करिए सब्सक्राइब, साइड में दिए गए नोटिफिकेशन बेल को दबा के क्लिक करें ऑल के ऊपर ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे आप पा सकें। तो मैं मिलता हूं आपसे कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a great day and bye bye.